Hello everyone, welcome back to the Saamajik Guru channel. आज हम करने जा रहे हैं क्लास टेंथ का लेसन नंबर फोर Empathy के एमसीक्यूज। तो आइए इस चैप्टर के एमसीक्यूज जो है वो स्टार्ट करते हैं। बट स्टार्ट करने से पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि अगर आपने इस चैप्टर की वीडियो नहीं देखी है तो पहले जाकर आप उस चैप्टर की वीडियो देखिए, ठीक है। तो इसका लिंक जो है वो मैं आई बटन में आपको डाल दूंगी। तो आइए इस चैप्टर के एमसीक्यू जो है वो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, what does sympathy mean, कि सिंपैथी का क्या मतलब होता है। तो आपके ऑप्शंस है to understand the pain of birds and animals, कि जानवरों और पंछियों के दर्द को समझना, to understand one's own pain, यानी कि अपनों या अपना दर्द समझना, to understand the collective pain of all, यानी कि सबके सामूहिक दर्द को समझना, नन ऑफ द अबव, इसमें से कोई भी नहीं। तो मैं क्वेश्चन रिपीट कर रही हूं कि सिंपैथी का असल मतलब जो है वो क्या है। तो करेक्ट आंसर है कि to understand the collective pain of all, सबका सामूहिक दर्द समझना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। Which are our basic necessities, हमारी मूलभूत आवश्यकताएं जो है वो कौन सी हैं? फूड, क्लोथ्स, होम या ऑल ऑफ द अबव। इनमें से हमारी मूलभूत आवश्यकताएं कौन सी हैं? तो करेक्ट आंसर है ऑल ऑफ द अबव। हमें जो है वो फूड भी चाहिए, क्लोथ्स भी चाहिए और होम भी चाहिए है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो है which one is not the sensitive issues, इसमें से कौन सा जो है वो सेंसिटिव इशू नहीं है? रिलीजियस इशू यानी कि धार्मिक मुद्दे, लिंग्विस्टिक इशू भाषाई मुद्दे, स्टडी इशू पढ़ाई के मुद्दे या सोशल इश्यूज, ठीक है, सामाजिक मुद्दे। इसमें से कौन सा जो है वो सेंसिटिव इशू नहीं है? तो करेक्ट आंसर है आपका स्टडी इश्यूज। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, what is meant by gender division. Gender division से आप क्या समझते हैं? तो पहला ऑप्शन है division between rich and poor, rich और पुअर के बीच में डिवीजन, या मेल्स और फीमेल्स के बीच में डिवीजन। थर्ड पॉइंट है एजुकेटेड और अनएजुकेटेड, पढ़े लिखे और अनपढ़ लोगों के बीच में डिवीजन, या none of the above. Gender division का मतलब जो है वो क्या है? तो बच्चों जेंडर डिवीजन का मतलब होता है मेल और फीमेल्स के बीच में डिवीजन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Indian society is considered as, Indian society को किस तरीके का माना जाता है? अब मैट्रियार्कल सोसाइटी यानी कि मातृसत्तात्मक समाज माना जाता है, ठीक है। अब पेट्रियार्कल सोसाइटी यानी कि पितृसत्तात्मक समाज माना जाता है। अब फ्रेटर्नल सोसाइटी यानी कि भाईचारे वाला समाज माना जाता है, या नन ऑफ द अबव।
इंडियन सोसाइटी को कैसा माना जाता है? तो इंडियन सोसाइटी को हम लोग पेट्रियार्कल सोसाइटी कहते हैं क्योंकि ये पुरुष प्रधान जो है वो समाज है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in order to maintain gender equality in the classroom a teacher should. तो क्लासरूम में जेंडर इक्वालिटी को मेंटेन करने के लिए एक टीचर को क्या करना चाहिए? आपके ऑप्शंस हैं provide analytical work to the girls, कि गर्ल्स को जो है वो एनालिटिकल वर्क यानी कि विश्लेषणात्मक कार्य जो है वो दिए जाने चाहिए। Discourage the girls to take part in co curricular activities, लड़कियों को को करिकुलर एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट लेने के लिए प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। ये थर्ड ऑप्शन है आपका provide the same opportunity to both the boys and girls, लड़के और लड़कियों को समान मौके जो है वो दिए जाने चाहिए, या नन ऑफ द अबव, या इनमें से कोई भी नहीं। तो क्लासरूम में जेंडर इक्वालिटी को मेंटेन करने के लिए टीचर को लड़के और लड़कियों दोनों को ही सेम मौके जो है वो देने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, our desire should not be, हमारी इच्छा शक्ति जो है या हमारी इच्छा वो कैसी नहीं होनी चाहिए। Eco friendly, good moral level की होनी चाहिए, लो इन क्वालिटी या बजट फ्रेंडली। हमारी जो इच्छा है वो कैसी नहीं होनी चाहिए? तो हमारी इच्छा जो है वो क्वालिटी में लो नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which one is not the sensitive issue, इनमें से कौन सा जो है वो सेंसिटिव इशू नहीं है? रिलीजियस इशू, ठीक है, यानी कि धार्मिक मुद्दे, फैमिली इशू पारिवारिक मुद्दे, लिंग्विस्टिक इशू भाषाई मुद्दे, या फ्रेंड्स इशू दोस्तों के मुद्दे, ठीक है। तो इसमें से कौन सा जो है वो सेंसिटिव इशू नहीं है? तो आपका आंसर है फ्रेंड्स इशू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is required to solve the sensitive issues, sensitive issue को सॉल्व करने के लिए किन चीजों की जो है वो जरूरत होती है? तो आपके ऑप्शंस है पेशेंस यानी कि सब्र की, प्रॉपर लैंग्वेज अच्छी भाषा की, नॉलेज ज्ञान की, या all of the above. Question मैं रिपीट कर रही हूं कि सेंसिटिव इशू को सॉल्व करने के लिए आपको किन चीजों की जरूरत होती है? तो आंसर है आपका ऑल ऑफ द अबव। आप में सब्र भी होना चाहिए, आपकी लैंग्वेज भी प्रॉपर होनी चाहिए और आपको उस इशू से रिलेटेड जो है वो नॉलेज भी होना चाहिए, तभी आप उसको सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। नेक्स्ट एमसीक्यू देख लेते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू है, how many students were called by the principal in the office, कितने स्टूडेंट्स को प्रिंसिपल ने जो है वो ऑफिस में बुलाया था? तो आपके ऑप्शंस है ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन या फिफ्टीन। कितने स्टूडेंट्स को प्रिंसिपल ने ऑफिस में बुलाया था? तो आंसर है फोर्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, who was the school counsellor, school counsellor जो है वो कौन था?
ऑप्शंस है खुशमिंदर सिंह, कुलविंदर सिंह, कुलदीप सिंह, कुंवर सिंह। इन सब में से स्कूल काउंसलर जो है वो कौन था? तो आपका करेक्ट आंसर है खुशमिंदर सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, if we try to change everyone we will be, अगर हम सब लोगों को बदलने की कोशिश करेंगे तो हम क्या हो जाएंगे? हैप्पी, अनहैप्पी, अनसक्सेसफुल या अनहैप्पी सक्सेसफुल दोनों। अगर हम सबको बदलने की कोशिश करेंगे तो हम कैसे हो जाएंगे? हम अनहैप्पी भी रहेंगे और अनसक्सेसफुल भी रहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, sensitive issues can not be solve. Sensitive issues जो है वो कैसे सॉल्व नहीं हो सकते? फोर्सफुली यानी कि जबरदस्ती, विलिंगली इच्छा शक्ति से, पेशेंटली सब्र से, या नन ऑफ द अबव। जो सेंसिटिव इशू है वो कैसे इनमें से सॉल्व नहीं हो सकते? तो फोर्सफुली जो है आप उसको सॉल्व नहीं कर सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, we should dash others as they are. हमें जो है वो कैसे जो है इन चार ऑप्शन में से कैसे जो है वो दूसरों के साथ ट्रीट करना चाहिए? क्रिटिसाइज मतलब कि आलोचना, एक्सेप्ट स्वीकार करना, डिफेम यानी कि उनको उनका नाम खराब करना या उनको बदनाम करना, हेट नफरत से। तो करेक्ट आंसर है we should accept other as they are. हमें जो दूसरे जैसे भी हैं हम उन्हें उसी तरीके से स्वीकार करें। इस एमसीक्यू का लास्ट क्वेश्चन है कि sensitive issues should be exposed openly. जो सेंसिटिव इशू है उसे हमें खुले तौर पर सबको जो है वो बता देना चाहिए। तो ये स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है, फॉल्स है या कांट से यानी कि कह नहीं सकते। सेंसिटिव इश्यूज जो है उसको हमें ओपनली एक्सपोज कर देना चाहिए। ये स्टेटमेंट सही है, गलत है या कह नहीं सकते। तो ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि सेंसिटिव इश्यूज को हमें ओपनली एक्सपोज नहीं करना चाहिए। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पर ये एमसीक्यू हो जाता है आपका फिनिश। इनकेस कोई भी डाउट आपको रह गया है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कीजिए, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। Thank you very much.